NCERT book class six subject social science section है सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ। जो हमने पीछे क्वेश्चन सॉरी चैप्टर किया था उसके मेन इंडिकेटर नॉलेज पॉइंट निकाले थे। uh, जो इंडिकेशन थी uh, उसके आगे और एलेबोरेशन भी पॉइंट्स की की थी जो बुक में uh, दिए नहीं गए। NCERT class six subject social science section social and political life. पिछले वीडियो में हमने एनसीईआरटी के इस चैप्टर की जो नॉलेज पॉइंट थे वो आइडेंटिफाई किए थे। कुछ नॉलेज पॉइंट दिए नहीं गए थे लेकिन उनका इशारा था, जैसे फ्लैग या उसकी हिस्ट्री की बात, वो भी निकाल के उसके जो वो पॉइंट हमने आइडेंटिफाई किए थे, डिस्कस किए थे, जो एमसीक्यू की तरफ हमें ले जा सकते हैं, एमसीक्यू क्वेश्चन जिस पर बनते हैं। तो ये उसकी और एक्सटेंशन है कि सबसे ज़्यादा जो उससे भी ज़्यादा एमसीक्यू बन रहे हैं वो हिंदी और इंग्लिश में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है जैसे DIVERSITY का, विविधता का मीनिंग क्या है। यूनिफॉर्मिटी नहीं, रिजेक्ट हो गया। Variation and difference, yes it is within a group और सोसाइटी। तो राइट आंसर यहाँ पर है, अगर राइट आंसर आपने करना है तो बी है, इधर है कि बी, किसी भी समूह या समाज के भीतर भिन्नता, मतभेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Uh, which region is known for elaborated ceremonies uh, following traditional custom in marriages? कौन सा क्षेत्र है? याद कैसे रखा था? ये तो रेपिटेशन हो जाएगी। केरला जो है लंबा सा उसका नक्शा है, लंबी लंबी स्नेक जैसी बोट चलती है, है ना, वो कंपटीशन भी होता है, वो क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ पर लंबी लंबी उसमें रस्में होती हैं, तो right answer is Kerala. Next is what cultural influence is reflected in Ladakh marriage rituals. Hindi में भी साथ साथ देख लीजिए। Ritual like Mangani and Changpala. Changpala Mangani, Changpala ला से रखा था याद हमने, ए, ला, ला से लद्दाख है, लद्दाख से कौन सबसे नज़दीक है? तिब्बतन बुद्धिस्ट, तिब्बती बौद्ध, राइट आंसर यहाँ पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है third fourth, which traditional attires Kerala में आमतौर पर कौन सी पारंपरिक पोशाक पहनी जाती है? आंसर is मुंडा साड़ी पौंदा मुंडू, uh, मुंडू। नेक्स्ट is What traditional garment is worn is Ladakh reflecting Tibetan cultural influence? Ladakh में कौन सा पारंपरिक परिधान पहना जाता है जो तिब्बती संस्कृति को का प्रभाव दर्शाता है? Sari, Kumbo, Goncha. Right answer is Goncha. यहाँ नहीं करूँगा क्योंकि हम लेट हो जाते हैं थोड़े से, इसलिए बिना निशान के भी चलूँगा थोड़ा थोड़ा। केरला में पारंपरिक रीति रिवाजों को दर्शाते हुए लोग एक दूसरे का अभिनंदन कैसे करते हैं? आ, तो केरला है, याद कैसे किया था? केरला का ये था, एल का ये था, एल को हमने जे बना लिया था ना, तो ऐसे हमने उसका जे बना लिया था, जूली उसका आएगा। और केरला का आ, क्या था, यहाँ पर जूली नहीं आएगा, हेलो नहीं है, ए, नमस्ते, वनक्कम केरला का है, के वनक्कम, के के दो बार आ रहा है, तो केरला ऐसे भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the traditional greeting in Ladakh? अभी बात हो चुकी है, क्या है? जूली कहना <laughs> है, एल से ऐसे और जूली, ये इसको एसोसिएट कर लिया था हमने। नेक्स्ट है, how is rice typically served in South India including Kerala with pulao and biryani? Pulao और बिरयानी के साथ, पंता भांत और भापा दोई के साथ, <laughs> सांबर रसम और सब्जी करी के साथ, मांस और सब्जियों के साथ। सी आंसर राइट है, सांबर रसम और सब्जी के साथ। और what is the primary economic activity in Ladakh? Fishing नहीं, एग्रीकल्चर नहीं, शीप, हाँ ना, तो ये पश्मीना याद रखना है, शीप और गोट राइट आंसर इसको लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस पर एक छोड़ के अगले पर जाते हैं। तिब्बत के साथ सांस्कृतिक समानता के कारण किसी क्षेत्र को छोटा तिब्बत कहा जाता है। अगर आप अच्छे से स्टेम को पढ़ोगे तो स्टेम को पढ़ के आपको एक आंसर बीच में ही मिल जाएगा, है ना, कि अगर ऐसा है कि छोटा तिब्बत क्यों कहा जाता है, तो सांस्कृतिक समानता है किस किस में, एक तो है लद्दाख में और तिब्बत में, तो यहाँ पर लद्दाख आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं, लद्दाख के साथ सिमिलैरिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लद्दाख की प्राथमिक भौगोलिक विशेषता क्या है? लद्दाख की डेजर्ट है, हाँ डेजर्ट है, और backwaters, desert with little rainfall, तो के एडिशनल फीचर यहाँ बताया गया है कि रेनफॉल वहाँ लगभग नहीं होती। That is why right answer is C. In which region is marriage ceremony influenced by Tibetan Buddhist tradition? किस क्षेत्र में विवाह समारोह तिब्बती बौद्ध परंपराओं से प्रभावित है? तो ये मेरे ख्याल वेस्ट बंगाल, तो लद्दाख की बात बार बार हो रही है, लद्दाख ही आएगा।
What is the Ladakh's cultural nickname due to its similarity with, है ना, तिब्बत। अभी बात करके आए हैं, लिटिल तिब्बत राइट आंसर है। What type of clothing is commonly worn in Kerala? हाँ, साड़ी। यहाँ पर आगे चल के ये रही साड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरला को कौन सी भौगोलिक, हाँ, विशेषताओं, केरला की कौन सी भौगोलिक विशेषताएं उनकी विशेषता है? तो <laughs> यहाँ पर इजी रहेगा पढ़ना, what geographical features characterize Kerala. तो ये विशेषताएं, विशेषता इसका कैरेक्टर और इसका बन गया। सो जोग्राफिकल किसकी है पूछेगी, केरला की। डेजर्ट नहीं है, coastal borders and hilly interior, ये राइट आंसर है बी। नेक्स्ट है, what major cultural influences shaped Kerala's heritage? किस प्रमुख सांस्कृतिक प्रभाव ने केरला की विरासत को आकार दिया? Greek, Roman, Chinese and Arab traders, Persian ने, है ना। This is important question, Chinese and Arab traders. Next question है, which festival is associated with Vallam Kali, है ना। तो कौन सा त्योहार है? ओनाम, ओनम। नेक्स्ट है, what is the primary economic activity associated with Kerala's coastal region? ये हिंदी में भी तो मेरे ख्याल में पहले ही हो चुका है। इकोनॉमिक एक्टिविटी ऑयल नहीं है, टेक्सटाइल नहीं है, केरला में है तो शीप है तो लद्दाख आएगा, अगर केरला है तो राइस कल्टीवेशन आ जाएगा। नेक्स्ट है, which region community religious community, ऐतिहासिक प्रभाव के कारण केरला में कौन सा धार्मिक समुदाय पाए जाते हैं? इंपॉर्टेंट है। पारसी और सिख, यहूदी और बौद्ध, जैन और ईसाई, मुस्लिम और हिंदू। तो यहाँ पर मुस्लिम और हिंदू आंसर आएगा। नेक्स्ट है, what is the significance of Chinese fishing nets in Kerala's culture? Hindi में भी है आंसर इसका। इनका उपयोग मनोरंजक गतिविधियों के लिए नहीं, वे धन और स्थिति का प्रतीक हैं। वे क्षेत्र और बहुसांस्कृतिक विरासत को प्रदर्शित करते हैं। दिस इज राइट, है ना। इधर आएगा C, they showcase the region's multicultural heritage, right answer ये है। What geographical factors यहाँ पर आ, ये है ठीक हाँ। What geographical factors attracted trader to Ladakh, ये इंपॉर्टेंट है। प्रचुर वर्षा और हरी भरी वनस्पति, लद्दाख में वनस्पति नहीं है। Desert landscape and snow capped mountain, है ना, हाँ ये ठीक है। रेगिस्तानी परिदृश्य और बर्फ से ढके पहाड़, ये राइट आंसर है। जंगल नहीं है, तटीय सीमाएँ और उपजाऊ मैदान ये नहीं है। बी वाला राइट आंसर है, ये वाला रेगिस्तान वाला। Okay, which crop is commonly cultivated in Kerala? Rice, wheat नहीं है, ये रहा चावल, जौ, मक्का और गेहूं ये नहीं, मेनली पूछा गया है। Which dance form is associated with Kerala? Hindi में भी साथ में देख लें, कौन सा नृत्य रूप केरल में संबंधित है? बैले बिल्कुल नहीं, कथकली इजी आंसर है। Which festival is celebrated in Ladakh? हमने कैसे याद रखा था? पेन को उठाऊंगा, थोड़ा सा ऐसे करूंगा, ऐसे करूंगा, एल से याद रखा था, एल क्योंकि याद नहीं हो रहा था तो एल थे लॉसर, है ना, लॉसार हिंदी में लिखा है, राइट आंसर ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is common cultural aspect of Kerala? Kerala के सामान्य सांस्कृतिक पहलू क्या है? What what is the common cultural aspect of Kerala? Buddhist influence, blend of Buddhist and Muslim tradition, rich cultural heritage with diverse religious practice, Tibetan culture. तो केरला में तिब्बतन कल्चर नहीं है। What is the common cultural aspect of Kerala? Buddhist influence, blend of Buddhist and Muslim tradition, rich cultural heritage with diverse religious practices. तो केरला में डिफरेंट हमने वो चैप्टर में भी पढ़ा था कि कितने रिलीजन है ना है, यहूदी भी वहाँ पर हैं। That is why इस ऑप्शन को, लंबी भी है ऑप्शन, राइट आंसर को इंडिकेट कर देती है। जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताता हूँ कि ये नॉर्मली वीक क्वेश्चन की इंडिकेशन होती है। What geographical feature surrounded in the state of Kerala? Mountains and rivers, hills and forest, sea and hills, sea and hills, right answer choose करेंगे। विच ट्रेडर, ये रहा केरला के सबसे पहले आने वाले व्यापारियों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केरला में सबसे पहले आने वाले व्यापारी कौन से थे? ग्रीक और रोमन नहीं, जीविश एंड अरब Persian, Egypt, Chinese and Japanese, तो यहूदी और अरब, तो यहूदी वहाँ धर्म भी है, है ना। क्रिश्चियन सेंट थॉमस ले आए थे, वो आगे चल के बात करते हैं। तो यहूदी और अरब व्यापारी इसका राइट आंसर है। Who is credited with bringing Christianity in India? Saint Thomas, अभी मैंने बात की, यहाँ पर राइट आंसर है सेंट थॉमस, 2000 साल पहले लाए थे। Who discovered the sea route to India from Europe? Europe से भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज किसने की? बहुत ज़्यादा easy, Vasco da Gama. What influenced the cultural diversity of Kerala? Hindi में है, साथ में पुर्तगाली खोजकर्ता। What influence the cultural diversity of, हाँ, स्पेनिश विजयकर्ता, भारतीय सम्राट, विभिन्न क्षेत्रों के व्यापारियों और खोजकर्ताओं सहित विभिन्न ऐतिहासिक प्रभाव। तो ये लंबी स्टेम भी है और ये एक्सप्लेन भी कर रही है। राइट आंसर यही है। What common cultural influence are mentioned in the history of both Kerala and Ladakh? ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केरला और लद्दाख में सिमिलैरिटी के बेस पर फर्स्ट है A Greek and Persian trader नहीं, Chinese and Arab traders, Roman and Egypt, Indian and African, Chinese and Arab trader, ये किस किस में कॉमन पूछा गया है, याद रखना है। ये केरल और लद्दाख का कंपैरिजन है, उसमें सिमिलैरिटी पूछी गई है। पिछले जो क्वेश्चन ऐसे ही थे उसमें सिमिलैरिटी नहीं, वो डिफरेंट थे। आ, कौन सी भौगोलिक विशेषताएं व्यापारियों को केरल और लद्दाख की ओर आकर्षित करती है? अब यहाँ पर है कि कौन सा केरल, केरला में व्यापारियों को किसने, है ना, वो मसाले, है ना, और पश्मीना ऊन जो जहाँ ऊन जो है वो लद्दाख में, ये आंसर थर्ड वाला राइट आएगा। What tied together the cultural life of a religion, common question है। ऐतिहासिक historical monument, religious practices, geographical and history, economic. तो किसी भी ज्योग्राफी एंड हिस्ट्री जो है वो कल्चरल लाइफ को उसको इन्फ्लुएंस करती है, राइट आंसर ये आएगा। What is highlighted as contemporary example of cultural diversity? किसे सांस्कृतिक विविधता के समसामयिक उदाहरण के रूप में रेखांकित किया गया है? Migration of work, globalisation of भोजन का विश्वीकरण नहीं, तकनीकी प्रगति, भाषा विकास नहीं, काम के लिए जो माइग्रेशन है, ये this is very important. What is highlighted as contemporary example of cultural diversity का जो मेन uh, कारण है।
What is emphasized as strength of India? Economic prosperity, political stability, cultural diversity. Right answer यहाँ पर है, यहाँ पर आएगा भारत की सांस्कृतिक विविधता, राइट आंसर। गर्मियों के दौरान लद्दाख में पीने के पानी का, वेरी इंपॉर्टेंट यार, आप तो अच्छा पानी पी लेते हो, लद्दाख में क्या होता है ये देख लो। गर्मियों के दौरान लद्दाख में पीने के पानी का प्राथमिक स्रोत क्या है? तो जो बर्फ़ मेल्ट हो जाती है, बर्फ़ पिघल जाती है, उसको वो पीते हैं। राइट आंसर सी है यहाँ पर। आ, इसको उड़ाएंगे यहाँ से, क्या है, हाँ नेक्स्ट है हिंदी में भी ये रहा। लद्दाख में उनसे संबंधित प्राथमिक आर्थिक गतिविधि क्या है? इसे स्थानीय बाज़ारों में बेचना नहीं, इसे चीन को निर्यात करना नहीं, मसालों के लिए इसका व्यापार करना नहीं, पश्मीना शाल बनाने के लिए इसे कश्मीर व्यापारियों को बेचना। This is very important और इसमें दो तीन क्वेश्चन एक्स्ट्रा बन रहे हैं क्योंकि कश्मीर में पश्मीन जो वे शॉल फिर उन्हें जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी यही होगा, which region is known for weaving pashmina shawl, है ना, तो कश्मीर इसका आंसर है। हिंदी में क्या है, कौन सा क्षेत्र पश्मीना शाल बुनाई कहाँ की जाती है ना, जो वहाँ लद्दाख में होती है पश्मीना ऊन जो है वो बेच देते हैं कश्मीर को, कश्मीर में फिर ये शॉल बनते हैं, इतनी बात है। Historically what was the Ladakh role in trade, Hindi में है ऐतिहासिक दृष्टि से व्यापार में लद्दाख का क्या भूमिका है? यूरोप को कपड़ा निर्यात करना नहीं, चीन के लिए व्यापार मांगों को सुविधाजनक बनाना नहीं, कश्मीर और तिब्बत के बीच में एक व्यापारिक केंद्र के रूप में कार्य करना। This is the important. Bharat के मसालों को आयात करना नहीं। C is the right answer. Next है what role did Ladakh play in the spread of Buddhism and Tibet, Hindi में भी है और इसका आंसर क्या है, ए, यह तिब्बत के बौद्धों के लिए तीर्थ स्थल के रूप में कार्य करता है। क्वेश्चन क्या है, तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रसार लद्दाख लद्दाख ने क्या भूमिका निभाई? बी है, इसके तिब्बत बौद्ध भिक्षुओं के लिए एक सुरक्षित आश्रय प्रदान किया। इसके तिब्बत में बौद्ध शिक्ष शिक्षक शिक्षाओं के प्रसार की सुविधा प्रदान की। इसके अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन की मेज़बानी की। तो राइट आंसर क्या है, it facilitate the transmission of Buddhist teaching to Tibet. C is right answer here. How long has Islam been present in Ladakh, कब से है, कितने साल हो गए हैं? 400 साल, चार शताब्दी हो चुकी हैं। What is the notable aspect of Ladakh cultural heritage, है ना, क्या है, लद्दाख की सांस्कृतिक विरासत का एक उल्लेखनीय उल्लेखनीय पहलू क्या बताया गया है?
लिखित साहित्य नहीं, स्कल्पचर एंड मूर्तियाँ और कलाकृतियाँ नहीं, गीतों और कविताओं को के साथ मौखिक परंपरा है ना, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक वो मौखिक परंपरा से जा रहे हैं। हमें तो हम लिखती रूप में जा रहे हैं, वो मौखिक में जा रहे हैं। That is why this is important. Ladakh में ए, मुस्लिम और बौद्ध दोनों समुदायों द्वारा साझा की जाने वाली एक सांस्कृतिक प्रथा का उल्लेख किया गया है। अब तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is the cultural practice mentioned as being shared by both Muslim and Buddhist communities in Ladakh? तो फेस्टिवल, ट्रेडिशनल आर्टरीज और recitation of sacred text, performing. तो इसमें राइट आंसर है ये डी वाला लंबा, तिब्बती राष्ट्रीय महाकाव्य केसर गाथा की प्रस्तुतिकरण। तो Kesar Gatha is main knowledge point here. Kesar Gatha performing rendition of the Tibetan national epic the Kesar Saga. यहाँ सागा है, वहाँ गाथा है। Which of the following spices is not mentioned as being abundant in region of Kerala? क्या क्या नहीं है, हिंदी में साथ साथ में देखते हैं कौन सा मसाला। काली मिर्च है, लौंग है, लौंगा इलायची का बीड़ा बना, काली मिर्च ये नहीं है, इलायची भी है, दालचीनी नहीं है, है दालचीनी, दालचीनी किसी युग में सोने के भाव बिकती थी, है ना। मम्मीज़ जो थी, मम्मीज़ है ना, वो उनको प्रिजर्व रखने के लिए दालचीनी का प्रयोग होता था। What is the notable about the religious landscape of Kerala? Kerala के रिलीजियस धार्मिक परिदृश्य के बारे में क्या उल्लेखनीय है? It is primarily dominated by Hinduism. It has only recently become diverse due to globalization. No, it has a long history and coexistence among followers of different religions. ये है क्योंकि DIVERSITY का है, हमने इक्वालिटी और शांति बढ़ानी है, इसलिए यही इंपॉर्टेंट है। इसमें विभिन्न धर्मों के अनुयायियों के बीच सह अस्तित्व का एक लंबा इतिहास है। राइट आंसर है ना। ए, तो ये गलत है, ये इसमें वी का ऑप्शन है कि ये मुख्य रूप में बौद्ध है ना, एक धर्म की डोमिनेशन नहीं है। Who documented his observation of Kerala approximately 700 year? दो को आंसर आ गए कि 700 साल पुराना document, highlighting the esteemed status of Muslim community. तो ये तीन चार क्वेश्चन बन रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, है ना।
मार्को पोलो, इब्न बतूता। तो इब्न बतूता ने तीन चार शब्द याद रखने हैं, इब्न बतूता है ना, इस्लाम, केरला और 700 साल, ये <laughs> बातें याद रखनी है, ये राइट आंसर है Ibn Battuta. What Chinese influence item are mentioned in the Kerala? यहाँ पर हिंदी में कौन कौन सी है? चाय के बगान और चाय की पत्तियाँ, बांस शिल्प और फर्नीचर, मछली पकड़ने का जाल, ये है। चीना वाला और चीना चट्टी, ये है मछली पकड़ने वाला जाल, ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आ सकता है इंपॉर्टेंट में। ये, ये रहा, क्लोज कर दो इसको, हाँ हो गया। फिशिंग नेट्स, ये इंपॉर्टेंट है answer. Who is credited with design the Indian flag also known as tricolour? तो किसने किया ये होगा, हमने याद कैसे रखा था, वेरी इजी, कि ये फ्लैग है ऐसे होता है और इसको जोड़ दिया पी से, जो होगा पी से कौन सा है ये <laughs> है ना, है, ए, पिंगली वेंकैया, राइट आंसर ऐसे याद रखा था हमने। नेक्स्ट है what does the saffron colour, कैसे याद रखा था, इन इंडियन फ्लैग रिप्रेजेंट, भारतीय ध्वज में केसरिया रंग क्या दर्शाता है? केसरिया का स से ये रखा सा, ए, ये रखा रहा था, यहाँ से साहस, स से साहस याद रखा था, यहाँ पर सी ए करज है ना, यहाँ पर सेक्रीफाइस भी है, एस से एस भी जा साथ में जुड़ रहा है। चलो आपने करेज वाला पहले रखना है। Who composed Indian national anthem Jana Gana Mana, है ना, हाँ, जवाहरलाल नेहरू ने, किसने? <laughs> रविंद्रनाथ टैगोर ने, right answer Tagore. What does Ashoka's chakra in Indian flag symbolised? तो अशोका को कैसे भारतीय ध्वज में अशोका ये कैसे याद रखा था? अशोका का क निकाल के कानून है ना, कानून किसमें, कानून का शाश्वत पहिया, तो ये राइट आंसर है, eternal wheel of law, right answer. Next है which of the following correctly describe the design of Indian national flag. थोड़ी लंबी लंबी इसकी uh, है ऑप्शन, uh, ये देखिए, तो ये आपको आइडेंटिफाई करना है। Blue background with a white, नहीं ये गलत हो गया। Three vertical strips green white and orange, ये वाला गलत हो गया यहाँ पर, है ना। uh, ये देखते हैं, थ्री हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल ऐसे strips saffron white and green, है ना, with a navy blue Ashoka chakra in the centre of the white strip. तो ये याद रखना है, इसमें से आठ पाँच छः क्वेश्चन बन रहे हैं। मेन ये बताना चाहता था कि नेवी ब्लू अशोका जो सेंटर में है ये पूछा जा सकता है, बाकी तो मेरे ख्याल में आपको इजी लग रहे होंगे। ए, एस डब्ल्यू जी, ये तो याद ही है, ये मेरे ख्याल डिफिकल्ट नहीं। According to Jawaharlal Nehru what is the nature of Indian unity, एक कोटेशन भी इनकी की थी, है ना। जवाहरलाल नेहरू के अनुसार भारतीय एकता क्या है? बाहर से लगाया गया नहीं, बाहर नहीं है, इम्पोज नहीं है, सुपरफिशियल नहीं है, intrinsic and tolerant, this is the right answer. आंतरिक और सहिष्णु, पता नहीं क्या है, हिंदी में देख लेना थोड़ा। <laughs> What phrase did Jawaharlal Nehru coined to describe Indian unity amidst diversity? तो ये दूसरी तरह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यूनिटी इन DIVERSITY किसने क्वाइन किया, इसको किसने टर्म को यूज़ किया, सबसे पहले बनाया? तो जवाहरलाल नेहरू उत्तर का उत्तर है, यहाँ पर उत्तर है unity in diversity. What is the significance of Indian national anthem expressed unity, Hindi में भी साथ में ए, ए, एकता व्यक्त करने में भारत के राष्ट्रीय गान का क्या महत्व है? ये क्षेत्रीय मतभेदों पर जोर नहीं देता, बिल्कुल गलत। इसमें कुछ समुदायों के शामिल नहीं, नहीं ऐसे नहीं है। यह देशभक्ति और गौरव को पैदा करता है, सिंपल है, very easy. In his book the discovery of India, ऐसे भी पूछा जा सकता है कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसकी बुक है, आंसर आएगा जवाहरलाल नेहरू, इजी है। तो Jawaharlal Nehru described Indian unity as imposed from external नहीं, रूटेड इन एक्सटर्नल नहीं, डीपर एंड इंटरनली फोस्टर्ड, तो ये राइट आंसर था। According to statement who is the credit for coined the phrase unity in diversity, Jawaharlal Nehru, ये पहले हो चुका है। तो ये था NCERT का सिक्स क्लास का जो मेन क्वेश्चन बनते थे। इसके एक्सटेंडेड और क्वेश्चन भी हैं, पहले इनको कर लीजिए। अगर आप कमेंट करोगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी बना के ऐड कर दूंगा। Thank you doctor Tirath Singh, Learn to Actualize.